मेरे प्यारे बच्चो, मैं संध्या मिश्या आपके अच्छे स्वास्त की कामना करती हूँ आज मैं आपको कक्षा तीसरी उडान हिंदी पाठ माला से पाठ जार खेल और सेहत से जोड़ी कुछ बाते बताऊंगे बच्चो, खेल हमारे अच्छे स्वास्त के लिए अत्यन तावश्यक है दूसरों को जब भी आप खेलते देखते हैं, आपका भी मन खेलने के लिए मचलता होगा और भला क्यों न मचले, खेलना किसे पसंद नहीं खेलने का आनंद या नोखा होता है, क्योंकि कोई भी खेल हो मन रंजन के सांसात मन को तरो ताजा एवं शरीर में फुर्ती और उल्लाज भर देता है मन रंजन का अर्थ है दिल बहलाग, फुर्ती का अर्थ है तेजी और उल्लाज का अर्थ है उमंग या खुशी खेल खेलने से हमारी सेहत भी अच्छी रहती है और अच्छी सेहत जीवन का सबसे बड़ा खजाना है कुछ बच्चे पूरी दिन टीवी के सामने बैठ कर अपना समय और सेहत खराब करते हैं सेहत का अर्थ है, स्वास्त है, टीवी देखना बुरी बात नहीं है लेकिन जादा टीवी देखना हमारी सेहत के लिए नुकसान दायक है जब आप टीवी देखते हुए खाते हैं, तो यह हमारे स्वास्त पर बहुत बुरा प्रभाव डालता है और हम अपने शम्ता से ज़्यादा खा लेते हैं और बीमार पड़ जाते हैं जादा टीवी देखने के कारण ही हमारी आँखों की रोशनी कमजोर हो जाती है छोटी छोटे बच्चों को चुश्मे लग जाते हैं और हमें परिशानियों का सामना करना पड़ता है जिस तरह शरीर को स्वस्थ रखने के लिए शुद्ध खाना पीना जरूरी है उसी तरह शरीर को स्वस्थ रखने के लिए खेलना भी बहुत जरूरी है कुछ बच्चे मैदान में जाकर खेलते हैं कुछ बच्चे घर में रहकर खेलना पसंद करते हैं कुछ बच्चे क्रिकेट, फुटबॉल, बैडमिंटन या दौर लगाने का खेल खेलते हैं दूर रहते हैं, उनके सुभाव में चिर्चिरा पना जाता है वो बात-बात पे चिर्चिराने लगते हैं लेकिन जो खेल कुद और सैर करने की आदत डाल देते हैं उनके चेहरे का नूर और प्रसंदता हमीशा नजर आता है बड़ी-बड़ी डॉक्टर और वेक्यानिक भी यह बात कहते हैं कि जो व्यक्ति रोज खेलते हैं और सैर करते हैं वे कम भी मार पड़ते हैं जिस तरह पढ़ना हमारे लिए जरूरी है उसी तरह खेलना भी हमारे लिए जरूरी है जब हमारा स्वास्त अच्छा रहेगा तो ही हमारा मन किसी अन्य कामों में लगेगा कोई भी काम शारी रिखो या दिमागी बिना अच्छी सेहत के हम ठीक तरह से नहीं कर पाएंगे आज सभी बच्चे मन में तैगरो कि जिस तरह हम रोज स्कूल जाते हैं उसी तरह हम रोज मैदान में खेलने जाया करेंगे खेल हमारी सेहत और मन रंजन दोनों का ख्याल रखता है तो हमें भी खेलों को अपना जीवन साथी बनाना चाहिए अपने जीवन में खेलों को शामिल करो बच्चो इस पार्ट से हमें यह शिक्षा मिलती है अच्छी सेहत जीवन का सबसे बड़ा खजाना है और हमें अपने जीवन में उसे प्रभावी बनाना है और कोई न कोई खेल खेलते रहना है बच्चो धन्यवाद